वर्मा जी के यहाँ एक काम वाली आई, उसका नाम था जलेबी बाई, क्योंकि उसके कोई भी काम सीधे नहीं होते थे। बात हो या काम, हर चीज घुमा के ही करती थी।
अरे साहेब, वो जो स्कूल में बच्चों की होती है ना, वो मुझे चाहिए।
स्कूल में बच्चों को क्या क्लासेस क्लासेस क्यों चाहिए तुमको?
अरे नहीं साहेब, वो होती है ना गर्मी की।
गर्मी की छुट्टी?
हाँ हाँ, छुट्टी चाहिए दो दिन की।
अरे तो इतना घुमा कर क्यों बोल रही हो, सीधे सीधे बोलो ना। वैसे क्यों चाहिए तुमको छुट्टी?
अरे मेरे भाई के जो पापा है ना, उनकी जो पत्नी है ना, उनके भाई के पापा की पत्नी को बुखार आ रहा है।
ओहो, ऐसी पहेली मत बुझाओ कि मुझे बुखार आ जाए। अरे सीधे सीधे बोलो ना जलेबी बाई।
अरे देखो, मेरे भाई के पापा, मेरे पापा, उनकी पत्नी यानी मेरी माँ, मेरी माँ के भाई यानी मेरे मामा, मेरे मामा के पापा यानी मेरे नाना, और मेरे नाना की पत्नी यानी मेरी नानी। मेरी नानी को ना बुखार आ रहा है साहेब।
अरे जलेबी बाई, तुम दो नहीं दस दिन की छुट्टी ले लो। बस अगली बार से ना ऐसी छुट्टी मांगना हो तो अनुराधा से मांगना, मुझसे नहीं।
<laughs> ठीक है। आ, आ, एक और बात साहेब।
एक और बात सुनी तो मुझे पागल खाने जाना पड़ेगा।
अरे पागल खाने क्यों जाओगे आप? अरे चावल ही खा लो।
अरे जलेबी बाई, दिमाग का ढोकला मत बनाओ, जाओ यहाँ से प्लीज।
वर्मा जी जलेबी बाई की घूमी बातों से जान बचाने के लिए उसे लंबी छुट्टी दे देते हैं और अनुराधा को बताते हैं।
अरे आज तो उसने मेरे दिमाग के तार ही उलझा दिए। कितना घुमा घुमा के बात करती है जलेबी बाई। अरे तुम कहो तो मैं तुम्हारा हाथ बटवा दूंगा घर के काम में, लेकिन जलेबी बाई को तो और झेल नहीं सकता मैं भाई।
अरे शांत हो जाओ, मैं संभाल लिया करूंगी उसे, लोड मत लो आप उसका।
हाँ हाँ, तुम संभाल लेना उसको, वरना मुझे नहीं संभाल पाओगे। मुझे आगरा के पागल खाने में ही भर्ती होना पड़ेगा।
<laughs> आगरा क्यों जाना? मुझे तो लगता है जलेबी बाई इस घर में थोड़े दिन और रही तो हमारा घर ही एक मशहूर पागलखाना बन जाएगा। <laughs>
तो दूसरी काम वाली ढूंढ ले क्या?
अरे आजकल तो हर काम वाली बाई जलेबी जितनी ही टेढ़ी होती है। निकालेंगे नहीं, सिखा लेंगे उसको हम। <laughs> लंबी छुट्टी के बाद जलेबी बाई घर आती है। अरे आ गई जलेबी बाई, नानी कैसी है तुम्हारी?
और वो जो दो के पहले आता है और जो जीरो के बाद आता है।
अब एक?
हाँ एक नंबर है। <laughs>
अच्छा, क्या हुआ था उनको?
जो दिल टूटने पर होता है ना, चोट लगने पर होता है, आ, पगार का पैसा कटने पर भी होता है।
अरे क्या होता है, बुरा लगता है।
अरे जो सर में होता है, पेट में होता है, और जिसे सही करने के लिए ना आदमी को डॉक्टर के पास ही जाना पड़ता है।
अ, अ, दर्द?
हाँ, दर्द हुआ था उनका हाथ पैर में।
अच्छा बस मेरे दिमाग में दर्द होने लगा तुम्हारी जलेबी जैसी बातें सुनकर। एक काम करो, ऊपर गेहूं की पोटली रखी है, तुम जल्दी से लेकर आओ, आज आटा पिसवाना है। जलेबी बाई भागकर छत पर जाती है और गेहूं की पोटली उठाने की कोशिश करती है, मगर वजन ज्यादा होने की वजह से उससे बोरी उठती नहीं। वो सोचती है कि पोटली जल्दी पहुंचानी है। बस जलेबी बाई के टेढ़े दिमाग में एक टेढ़ी तरकीब आती है। वो पोटली को छत पे घिसकर उसे बालकनी तक ले जाती है और छत से भीतर बरामदे में बोरी फेंक देती है।
लो जी लो, हो गया जल्दी जल्दी काम।
नीचे पहुंचती है तो देखती है कि अनुराधा वहां उसे गुस्से से देख रही है और नीचे पूरा गेहूं बिखरा पड़ा है। ये क्या किया?
अरे पोटली में वजन ज्यादा था, आपने कहा था जल्दी से ले आओ, तो इससे जल्दी कैसे करती मैं बताओ तो। हाँ,
अरे एक काम तो सीधा करो, अब क्या करेंगे इन गेहूं का? सब सत्यानाश कर दिया। अनुराधा सोच लेती है कि अब इस जलेबी को सीधा करना ही पड़ेगा, वरना बहुत परेशानी हो जाएगी। जलेबी बाई फिर भी सुधरती नहीं है। रोज कोई घूमी फिरी बात से वर्मा जी के दिमाग में शॉर्ट सर्किट करती है तो कभी अनुराधा के काम बिगाड़ती। जैसे कमरे में झाड़ू लगाने का कहने पर कमरों की दीवारों पर झाड़ू टांग के कहती,
<laughs> लगा दी कमरे में झाड़ू।
देखते ही देखते ये महीना खत्म हो जाता है।
अरे दीदी पैसे दे दो ना।
पैसे तो नहीं है।
पैसे नहीं है का का मतलब? पैसे तो होते ही है ना घर में।
अरे भरोसा नहीं है तो पूरे घर में ढूंढ के बता दे कहाँ पैसे हैं, मिल जाएगी तुम्हें।
अबे ढूंढ के लाई मैं।
जलेबी जल्दी से अनुराधा का पर्स लेकर आती है।
अरे इसमें है ना पैसा।
अरे मुझे तो नहीं दिख रहा।
अरे दीदी है ना दो हज़ार का नोट।
अरे तो वो तो दो हज़ार रुपए हैं, पैसे तो नहीं है।
अरे दीदी दे दो ना, जल्दी घर जाना है, आज मेरी तारीख है।
अरे पक्का आज तेरी तारीख है?
हाँ दीदी आज मेरी तारीख है, आज ही तो पगार लेती हूँ ना मैं।
देखो आज तो एक तारीख है, तेरी तारीख तो है नहीं आज।
अरे दीदी दे दो ना, घुमा क्यों रही हो इतना?
अच्छा कितनी पगार है तुम्हारी?
पाँच हज़ार आप ही ने तो तय की थी।
पांच मतलब जो चार के बाद आता है और चार के पहले।
हाँ हाँ दीदी।
पांच वही जो तीन में दो जोड़ के होता है।
अरे हाँ दीदी हाँ।
पांच वही ना जो दस में से पांच घटाने पर होता है।
अरे दीदी मैं समझ गई, अब आपको कभी नहीं घुमाऊंगी। प्लीज जल्दी से पैसे दे दो ना सारी, और अब ना ये जलेबी बिल्कुल सीधी हो जाएगी कसम से।
जलेबी बाई की अकल ठिकाने आ जाती है। अनुराधा जलेबी को पैसे दे देती है और कहती है, अब अगर तुमने हमें घुमाया ना तो तुमको कहीं दूर घूमने भेज देंगे, जहां से तुम घूमने के बाद कभी वापस ही नहीं आ पाओगी। समझ गई जलेबी बाई?